नमस्कार, आप सभी का स्वागत है भाग्यम में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 15 जून सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। आषाढ़ मास है, कृष्ण पक्ष है, ग्रीष्म ऋतु है, तिथि द्वादशी है और आज प्रदोष का व्रत है। आज का वार है गुरुवार। आज मिथुन संक्रांति हो रही है, यानी भगवान सूर्य वृष राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश कर रहे हैं। आज के नक्षत्र की बात करें तो भरणी नक्षत्र दोपहर दो बज के बारह मिनट तक रहेगा, आगे कृतिका नक्षत्र है। योग सुकर्मा है और योग की दृष्टि से आज का ये जो दिन है बहुत ही शुभ और योगकारक है, इसका आप लाभ उठाइए। करण गर है, शाम बाद आठ बज के तैंतीस मिनट तक, आगे वणिज करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के बाईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य शुरू नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। अभिजित मुहूर्त आज ग्यारह बज के तिरपन मिनट से दोपहर बारह बज के उनचास मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह दस बज के एक मिनट, फिर दस बज के सत्तावन मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के छत्तीस मिनट और चार बज के बत्तीस मिनट। आज का दिशा शूल दक्षिण दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि दक्षिण दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी हो, अनिवार्य यात्रा हो, तो इसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत ही सरल है, थोड़ा सा दही जीरा आपको खाना है और पांच कदम पीछे चलना है। और जब ये प्रक्रिया आप कर रहे हो तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का अपने हृदय में ध्यान करें और फिर आप इस दिशा की यात्रा में निकल जाएं। ऐसा करेंगे तो ये दिशाशूल आपको बिल्कुल नहीं लगेगा, यात्रा बहुत ही मंगलमय सुरक्षित रहेगी, कार्य भी सिद्ध हो जाएगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह दस बज के चालीस मिनट से दोपहर डेढ़ बजे तक और उसके बाद शाम को पांच बज के बत्तीस मिनट से आठ बज के पैंतीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। तो कोई अच्छे एफर्ट्स करने हैं, अच्छे काम करने हैं तो इस समय का ध्यान रखते हुए कीजिएगा, सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों मेष है, शाम आठ बज के तेईस मिनट तक, जिससे आज का ये जो दिन है सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए अति आत्मविश्वास से बचने का दिन है। वृष राशि वालों को बचना है बहुत ज्यादा खर्चे की आदतों से। वहीं मिथुन राशि वालों को मिल सकता है नए नौकरी का अवसर और कर्क राशि वालों को मिलेगी प्रशंसा यानी अप्रिसिएशन अपने ऑफिस में। सिंह राशि वालों को भाग्य देगा आज पुरानी गलतियां सुधारने का अवसर। वहीं कन्या राशि वालों को स्वास्थ्य को लेकर बनेगी चिंता, यानी कोई स्वास्थ्य को लेकर समस्या आ सकती है, ध्यान रखिए। तुला राशि वालों को आज संबंधों में हो सकता है खटास का अनुभव। वहीं वृश्चिक राशि वालों को पैसे के लेन देन में रहेगा समस्या भरा हुआ दिन। और धनु राशि वाले छात्र छात्राएं आज पा सकते हैं कोई शुभ सूचना। मकर राशि वालों के लिए है अवसाद और चिंता भरा हुआ दिन। और कुंभ राशि वाले आज पाएंगे जबरदस्त सपोर्ट सिस्टम।
मीन राशि वालों को कुटुंब से मिल सकती है किसी मांगलिक कार्य की सूचना। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज सूर्य संक्रांति है तो सूर्य संक्रांति पे जानते हैं सूर्य का ज्योतिष में महत्व क्या है और दैनिक जीवन में इसका प्रभाव क्या है। सूर्य प्रत्यक्ष देवता है, ग्रहों के राजा हैं, अधिपति कहे गए हैं। सूर्य आपकी आत्मशक्ति है। ये आत्मकारक ग्रह होने से हमारे जीवन का मूल है। जीवनी शक्ति प्रदाता, सम्मान और साहस का ग्रह सूर्य जब कुंडली में प्रबल और अनुकूल हो तो पूर्वजों का आशीर्वाद मिला करता है। पिता का सुख, पिता का प्रेम और आपको और आपकी वजह से पिता को सम्मान और प्रतिष्ठा समाज में प्राप्त होती है। मजबूत सूर्य आपको तेजस्वी बनाता है। हड्डियां बहुत मजबूत रहती है, नेत्र और हृदय स्वस्थ रहते हैं। सूर्य जब प्रबल हो तो आपका प्रभाव उन लोगों पे पड़ता है जिनका प्रभाव पूरे समाज पे होता है, जैसे बड़े अधिकारी, राजनेता। सरकारी नौकरी हो, स्पोर्ट्स हो, चिकित्सा विभाग हो, दवाइयों का व्यापार, अनाज के व्यवसाय, रेस्टोरेंट्स, खाद्य सामग्री का कार्य, ये सब सूर्य के अंडर में आते हैं। सूर्य की अनुकूलता के बिना कोई भी विशिष्ट सांसारिक या आध्यात्मिक उन्नति बिल्कुल नहीं होती है। इसलिए सनातन पूजन पद्धति में भगवान सूर्य को साक्षात परमात्मा यानी प्रत्यक्ष परमात्मा कहा गया है और पंचदेव में से एक प्रमुख देव कहा गया है। भगवान राम ने भी रावण से युद्ध करने से पूर्व सूर्य पूजन किया था, उनका आशीर्वाद प्राप्त किया था, जिनके प्रताप से वे विजयी रहे। यदि आपकी जन्म पत्रिका में सूर्य बलहीन है या पाप प्रभाव से युक्त है, बहुत सी समस्याओं का सामना आपको करना पड़ता है। हृदय रोग हो जाते हैं, नेत्रों में पीड़ाएं रहती है, हड्डियां बड़ी कमजोर रहती है। प्रतिकूल सूर्य पिता के सुख को न्यून कर देता है और पितृदोष का बहुत बड़ा कारण बनता है। कमजोर सूर्य की वजह से आप जीवन में कोई ऐसा कार्य निश्चित रूप से कर जाते हैं जिससे आपके सम्मान में भारी कमी आती है। एक हीन भावना का बोध बना रहता है और एक कमजोरी एक मन में बनी रहती है। ये सूर्य के कमजोर होने की निशानी है। सूर्य की प्रबलता जीवन को यशस्वी बनाती है और कमजोर सूर्य आपकी पत्रिका में है तो आपके किए गए हर अच्छे कार्य का यश भी आपको नहीं मिला करता है। सूर्य की अनुकूलता अर्घ देने से यानी जल अर्पित करने से, सूर्य नमस्कार जैसे योगासन करने से, सूर्य भेदी प्राणायाम करने से, आदित्य हृदय स्त्रोत के पाठ करने से, सूर्य गायत्री और बीज मंत्र इन सबके जाप करने से प्रबलता अपने आप हो जाया करती है। ये था आज की ज्ञान चर्चा का सार जो आपको बहुत ही ज्यादा काम आएगा अपने जीवन में। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप सफलता की ओर बहुत तेज गति से, दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से अग्रसर होते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप सभी आज किसी ऐसे प्राचीन शिव मंदिर में जाइए जहां शिवलिंग कम से कम 100 वर्ष पुराना हो। वहां सुबह केसर चंदन का इत्र और दोपहर तीन बज के पंद्रह मिनट पे मीठा दही और हिना का इत्र अर्पित करें और शाम को घर में विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुंदर, सुख शांति समृद्धि से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। दर्शकों, जब जब ग्रह पीड़ा विकट हो चले, भाग्य के द्वार ऐसे लगने लगे मानो हमेशा के लिए बंद हो गए, सब तरफ से पीड़ाएं आ रही है, परेशानी आ रही है और ऐसी स्थिति में कहीं से कोई आपको हेल्प नहीं मिल रही है, कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं मिल रहा है, कोई रास्ते नहीं खुल रहे हैं, तब सारे आश्रय त्याग कर भगवान श्री राम की शरण लें। भगवान श्री राम ने रामचरितमानस में कहा कि सुनु मुनि तो ही कहु सहरोसा, भजई जे मोहि तजि सकल भरोसा, करहूं सदा तिनके रखवारी, जिमी बालक राखई महतारी। यानी जो सारे भरोसे त्याग कर एक मेरी शरण में आता है, उसका पालन मैं वैसे ही करता हूं जैसे जन्मदात्री माता अपने अबोध शिशु का करती है। यानी शिशु को पता नहीं है कि उसके लिए क्या अच्छा क्या बुरा है, माँ को पता रहता है। वैसे ही भगवान हमारी मदद करते हैं और इस प्रकार से करते हैं कि हमें समझ नहीं आता है कि ये परिस्थितियां कैसे बन रही हैं, लेकिन वो सब कुछ हमारे अनुकूल होने लगता है। तो ऐसी विकट परिस्थिति में एक नियम बना लें कि प्रातःकाल में 5 पाठ राम रक्षा स्तोत्र के आप अवश्य करेंगे। साथ ही एक विशेष साधना श्री रामाष्टक के मंत्र की, जो कि इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा, ये रामाष्टक का एक श्लोक है, बहुत ही तीव्र कार्य करता है। ये इस प्रकार है कि हे रामा पुरुषोत्तमा नर हरे नारायणा केशवा, गोविंदा गरुड़ ध्वजा गुण निधे दामोदरा माधवा, हे कृष्ण कमलापते यदुपते सीतापते श्रीपते वैकुंठाधिपते चराचरपते लक्ष्मीपते पाहि माम। इस मंत्र का नित्य 108 बार जाप करें। सीताराम जी का पंचोपचार से पूजा करें। फिर शाम को नित्य श्री राम स्तुति का सस्वर 11 पाठ करें। इस प्रकार की सुबह से शाम तक की जो साधना है, ये अगर आप कुछ 2-3 हफ्ते करेंगे तो अपने जीवन में चमत्कारिक रूप से एक सकारात्मक परिवर्तन देखेंगे। आगे से आगे सफलता के मार्ग खुलते नजर आएंगे, परेशानियां दूर होती नजर आएंगी। ऐसे ही बहुत से लोग जो आर्थिक रूप से बुरी तरीके से टूट चुके हैं, हर ओर से काम धंधों में लगातार नुकसान आ रहा है, उनको चाहिए कि भगवान श्री राम के एक विशेष मंत्र का सविधि अनुष्ठान पूरा करें, जो कि इतना सटीक है कि अगर किसी ने उसे पूरे विधि विधान से कर लिया तो उसकी आर्थिक स्थिति को ठीक होने से दुनिया की कोई शक्ति नहीं रोक सकती। इसके लिए आपको करना सिर्फ ये है कि सबसे पहले भगवान गणेश जी का पंचोपचार से पूजन करें, फिर सीताराम जी का पंचोपचार से पूजन करें और अपनी पीड़ा, अपनी समस्या उनको आर्त भाव से बोलकर आर्थिक स्थिति सुधारने और समस्याओं के अंत का निवेदन करें। और फिर नित्य 21 माला इस बहुत ही विशेष मंत्र का जाप 2 महीने आप कीजिए। पूरी तरीके से आपका जीवन ना बदल जाए तो आप कहिएगा। मंत्र ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है: ओम आपदाम पहरतारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। ओम आपदाम पहरतारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभिरामम श्रीरामम भूयो भूयो नमाम्यहम। आप इसे कीजिए और इसका प्रभाव, इसका चमत्कार अपने जीवन में स्वयं देखिए।
तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बहुत बड़ी समस्याओं का अंत करेंगे, आर्थिक रूप से आपको प्रबल करेंगे, समस्याओं से आपको बाहर निकालेंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक अंकित वर्मा जी की। 5 अगस्त उन्नीस सौ सत्तासी का इनका जन्म है। शाम पाँच बज के अट्ठावन मिनट का समय, जयपुर में इनका जन्म हुआ है। प्रश्न किया है, भयंकर समस्याएं चल रही है जीवन में, उपाय बताएं। देखिए अंकित जी, आपकी जन्म पत्रिका में विष दोष है, यानी शनि चंद्रमा साथ बैठते हैं तो विष दोष बनता है। पंचमेश मंगल अस्त है और नीच राशि में, और भाग्य के अधिपति सूर्य भी कमजोर है, इसलिए आपके जीवन में इतनी सारी समस्याएं एक साथ आ गई हैं। लेन देन में विशेष सावधानी रखें और मोटे ब्याज पर पैसा बिल्कुल ना उठाएं। ऐसा ना हो कि आप आर्थिक रूप से समस्याग्रस्त है तो कहीं से आपने 10-20 रुपए सैकड़े पे आपने पैसा उठा लिया। अगर ऐसी स्थिति हो गई तो आपको कोई भी शक्ति बचा नहीं पाएगी। नित्य भगवान सूर्य को जल देना शुरू कीजिए, यानी अर्घ देना शुरू कीजिए। सूर्य आराधना जैसे कि सूर्य गायत्री 5 पाठ आदित्य हृदय स्त्रोत के करना शुरू कर दीजिए। इसके साथ साथ नित्य आप 2 पाठ सुंदरकांड का कीजिए, चाहे सुबह एक और एक शाम को कर लीजिए, एक साथ दो नहीं करते हैं। इन उपायों से आप समस्याओं से धीरे धीरे बाहर आएंगे और स्थिति सुधर जाएगी। आज की दूसरी जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक दीपाली जी की उदयपुर से। 22 जुलाई उन्नीस सौ बानवे का इनका जन्म है, शाम 6 बजे का, उदयपुर में। प्रश्न है, विवाह योग कब है? देखिए दीपाली जी, आपके विवाह भाव में केतु विराजित है और सप्तम का अधिपति बुध अष्टम भाव में वक्री अवस्था में। ऐसी स्थिति में विवाह में अड़चन और विलंब आता ही है। आप बुध और गुरु के जाप करवाइए, नित्य माता दुर्गा का नाम स्मरण अधिक से अधिक कीजिए। आपके अक्टूबर सन 2023 से अक्टूबर सन 2024 के बीच में विवाह हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि सटीक समय पर करके पूरा पूरा लाभ उठाएंगे, समस्याओं से बाहर आएंगे। और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने किया, भगवान सूर्य का महत्व समझा, उसे अपने जीवन में उतार कर अपने जीवन को एक आदर्श जीवन में परिवर्तित करेंगे। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।